कि अगाइज एंड वल्कम तू माई चैनल फेंड्स मैं उसे से सुखला और आप देख रहें एटुचर फ्रेक्टिकल फ्रेंड्स आज एक्स्परिमेंट स्टाट करने वाला हूं वह है क्लास 12 केमस्ट्री का और वह बेसिकली आपका मतलब इंट्रस्टिंग चीज है कि आपक आपको बता दो कि इस पर 11 12 फैजिक्स केमस्ट्री से रिलेटेट सारे एक्सपरिमेंट है आप चाहिए उसको चेक आउट कीजिए अगर आपको अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स के साथ में भी जरूर शेयर कीजिए चलू मैं आपको यह जो ट्वेल्थ एक्सपरिमे पर चाहिए उसको कैसे करना है सारी चीजह मेरे उपर छोड़ दो में आपको सब कुछ बताने वाला हूँ चलू मैं फट फट और एक्सपरिमेंट क्का करता हो स्टार्ट करना हूँ चैक यह है मेरे पास पुंतलि एक ग्राम को रिजए ने लिने वेट किया है अगर आपके को यह काई करते हैं कैसे चेंज कर सकते हैं तब मैंने आप एक ग्राम पोतेसिटियम सल्पवेट लिया और चार ग्राम क्या लिए अलमूनियमum तरह अभी में दोलों को क्या करूँगा 2 निए ऑपोनेड यू का कि यह करूँगा यह आप आपको क्या करना दूसरा स्टिप आज आना है आपको 20 ml डेस्टिल वाटर लेना है तो मैं यहाँ पबॉंटील वाटर लेता हूं थिक्ए इसको आप 100 ml ईकर में ट्रांसफर कीजिये और इसको बघय करना हूं पटापटि शू और और इसको boil करने के लिए रख देता हूँ और जैसे यह boil हो जाएगा 20 ml तो मैं क्या करूँगा 20 ml डिस्टिल वाटर को इस salt वाले में जिसमें मैंने दोनों salt को mix case में मैं transfer करूँगा और बहुत ही अच्छे से क्या करूँगा इसको dissolve करूँगा तो फ्रेंट्स आप देख रहोंगे यहाँ पर boiling स्टार्ट हो गया तो मुझे क्या करना है इस boiling solution को ना continuous stirring के इस आपसे इसमें add करना है जो हो यह salt solution कि मैं add क्या आड़ करूँगा 2 ml dalude sulfuric acid तो मेरे पास यह dalude sulfuric acid है इसको मैं क्या करूँगा यहाँ पर 2 ml आड़ कर दोंगा 2 ml dalude sulfuric acid करूँगा और इसको अच्छे से क्या करूँगा अभी मैं dissolve कर देता हूँ बात मैं इसको heat करूँगा और heat करने के बाद अगर milky color precise होता है तो मैं क्या करूँगा इसको filtered करूँगा ठीक है इसको हीटिंग पर रखती है ठीक है और इसमें milky color थोड़ा बहुत आ रहा है तो मैं इसको filter करके देख लेता हूँ कि अगर आप में आता है तो आप जरूर filter कीजिए अगर नहीं आ रहा है तो आपको filter करने की कोई जूरत है आप डारेक्ली इसको heat कर सकते है तो मैं इसको filter रहता है इसे यह ऐसे मोड़ना रहता है ठीक है अब आपको stand लेना है ठीक है अठीक है और stand के ऊपर क्या मैं आपको funnel रखना है ठीक है और funnel के नीचे में क्या रखूँंगा China Disco रहो थीक है जीचाट पर इससी में क्या करूँंगा filter करंग řूक्ड तो मैं आपको बताऊंगा कि क्रिस्टलाइजेशन आप कैसे चीप कर सकते हैं इसको हीटिंघ पर रख डूंगा से कुछनस आपा ये अध्य शुका है अमें इसको क्या करूंगा विशेट पाइनक रख दोंगा त्यान मैं सको रहा हूं तक मुझे इसको हीट करना रहेगा जब तक इस लिक्वीड का 1 3rd part क्या हो जाए इवोपरेट हो जाए जैसे इस लिक्वीड का 1 3rd part इवोपरेट हो जाएगा मैं इसको फटा दूँगा या फिर एक प्रोसेस और होता है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे चेक कर सकते कि डाकुट है कि यह क्रिस्ट्लाइजेशन ररीच हो रहा है वहाँ होता है किंश्ट्री से्ट्राइजो पड़ाषर को बाहर निकालेगा तो इसका यह आर्यक्र जो पूम्हार और यहां पर तुम्हें स्ट्रीद पार्टिक现在 अग्माद अगया तो इससे पता चलता कि यह यह क्रिस्टॉ karena चुका यह फट और यहीं क्या स rôle देप करते हैं न क्या करना रहता है और हम निकाल पर देखनाना रहता है तोफिलाल इस पर शॉलिद पर्टिकल जंडेट नहीं ओड तर्फिक प्रफु पॉइंट यह अचिव कम नहीं हुआ आप देख सकते हैं यहां पर कोई क्रिस्टिलाइजिशन पॉइंट अचीव नहीं हुए अदर्वाइस इस सॉलिड पे ना अगर इस ग्लास रोड पे ना हलका-लका सॉलिड क्या होता जमना स्टार्ट हो जाता ठीक है अगरे जी संपॉइंट पर यह अच्छी वहता है ठीक है लेकर आप यह देख रहे इस आजबाद यह कैसे क्रिस्टल से सके लगए टिक है क्रिस्टलाइजिसन पॉइंट तक अचीव हो गया था इसलिए मैंने क्या किया था बर्नर को बंद कर दिया था अब मैं इसको नाचरली क्या होने दूंगा फूल होने दूंगा और यह ग्लास रोड के हल्प से आपको पता चलता है ठीक है क्या करूंगा इसको नीचे रख देता हूँ अर Major को fraude से उल्म होने के बाद क्या होगा यहां पर च्रिस्टल जो फॉर्म होना क्या हो जाएगा सुरूर्व हो जाएगा सो फाइनली मैंने लगब वन थर्ड पार्ट इवाव परेट करने के बाद मुझे इतना सा सॉलिड मिला है और आप देख रहोंगे इस सॉलिड में क्या हो रहा है लेक्विड तीरे-देरे जमना शुरू हो गया है ठीक है अब वहां पर हलका हलका एक उफर सब्स्टन्स जैसा तो प्रेंट्स आपको यह क्रिस्टल दिख रहा हो गया यह ठीक है और आपको दिखा देता हो इदा डेखि County धस् बहुत ज्यादा संआज स्टाइब हो घर क्रेंट्स अब यह किस्टल आपको दिख रहा होगा अब मैं इसको क्या करता हूं निकालता है आपको इसको naturally cool करना होता है ठीक है और यह जो crystal बनता है यह potassium होता है like K2SO4, Al2SO4 or 24H2O आपको इसको दिखा के दिखा देता हूं इसको यह कैसा रहता है ठीक है दिखिए यह बिल्कुल और निकल भी नहीं रहा है ठीक है यह आपको crystal दिख रहा होगा तो यह पुटास एलियूम का crystal है फिट करी भी बोलते इसको ठीक है तो अभी हमें क्या करना रहेगा इसको निकालना रहेगा इसका वेट लेना रहेगा इसके मरें अलग करना रहेगा आप लोग बोलोगे कि सर यह म क्या होता है ठीक है यह जो भी लिक्विड है रहेगा SHT को मदब है ता मिंको फिल्ट्र प्रक्रण की हलन निकाल सकते तुम्हाँ आपको बताता स्कों कैसे अगर आपसको देना है न तापको इसके लिए यूजट करना रहेगा अंग आहते इसको जो अ ठीक है मैं इसे आपको दिखा देता हूं ठीक है चलो अब मैं आपको फटा पड़ दिखा देता हूं कि आप इसको अलग कैसे करोगे रख देए कि तो मैं फटाक से फिल्टर लगा देता हूं यहां पर यहां पर एक फिल्टर पेपर यूज कर देता हूं तो फ्रेंड्स मैं आप मदर लिक्वेर को अलग कर देता हूं फलक है नहीं ज्यादा मदर लिक्वेर ठीक है बचाएं इसमें तो मैं इसको निकाल लेता हूं ठीक है आप यह देख पा रहे होंगे यहां पर बहुत ही fine और clear crystal यहां पर generate होता है यह फूरा तो नहीं निकालोंगा ठीक है लेकिन आप उपने exam में इसको पूरा निकालीए और बहुत ही अच्छे से time ले के निकाल लिए आप अपना अगर अच्छे से निकालना चाहते तो आप यहां पेक वाटर यूज़ कर सकतें जो भी सब्स्टन से निकल जाएगा ठीक है अभी जो मेरा क्रिस्टल यहां पर बन गया है ठीक है तो उसको मुझे क्या करना है वाटर से वाशाउट देना अगर आप इसको वाटर से वाशिंग नहीं करोगे ना तो इसका असेड़ी नहीं निकलेगा तो मैं क्या करेंगा जो भी सॉ क्यों सो finally आप यहां पर देख रहोंगे यह इतना सरह यहां पर हमें मिला है ठीक है यह पूतास अल्यूम एटिक हिसको बोलते हैं प्रटास अल्यूम है इसको निकाल लेता हूं एक्षम को ड्राई करने की प्रोसेस बताव कि हम इसको ड्राई कैसे करते हैं ठीक है फुलाल के फ़िल्टर पर फरंगे आपको इसको बिल्कुल पान्पर रखना पड़ता है और निकाल अब मैंने इसको निकाल लिया है अब मैं आपको दिखाता हो एक्जैक्ट यहाँ पर मैरे पास क्रिस्टल भावापि जिदा चाहिं sorry का समस्ट बतातेताउं चाहत्ब ड्राइः की बाइब वाईर्ड उपर रखना थीक यहांद यहां पर India की प्रूपर थाद मेरे अधाइब इनकुर्फ बकूंत है इस पर अलका सब्सक्राइब करना है अगर वाटर मॉलीक्यूल इस फिल्टर के उपर रखते तो जैसे लगे हुए अभी लग चुके तो इसका मतलब यह नहीं हुआ है इसको आप और ड्राइब कीजिए ठीक है एक और मैथड होता है आपको इसका कंटिन्यू वेट लेना तो अप थుआला उसप्सकों कर सकते और आपको बारबर में क्या होजाएगा मतलब बहुत और जल्दि सुब जाएगा ठाइकैं पूरी तरीकी से नहीं चुका TikTok और रहेगा मैं आपको इसका रेल्ड बता देता हूं कितना इसका यहीं आए़ divine गाएगा यह यह वही फिटकरी जो आपके घरों में क्या होती है यूज होती है तो यह बहुत ही बेस्ट तरीका है फिटकरी बनाने का और जो कि 12 का हमारा प्रैक्टिकल है तू प्रिपेर दा प्योर सेंपल अब दी पोडास अल्यूम ठीक है जो के एक्स्परिमेंट नंबर का है 12 चलो हम इसको यह पर टेयर करतेंगे तो इसका वेट है बिसिकली 3.9 तो आपको यह 3.5 के बीच मिलता है ठीक है 3 to 3.5 के बीच में तो आपका एक भी मार्क्स डेटक नहीं होता है तो फिलाल इसका जो वेट मेरा आ रहा है पोटास अल्यूम का कितना आ रहा है 3.9 तो पहला 3.9 आपका जो भी आएगा आप उतना लिखिएगा ठीक है तो आप लोगों ने देखा होगा कि मैंने पोटास अल्यूम प्रिपेर करके दिखाया और यह बहुत ही फाइन टिस्टलेन सॉल्ट है ठीक है और इसमें बहुत ही एजी लगा होगा आपको जैसे जैसे मैंने बता का दिखाया देगे 3-2-3 पॉइस आया के वीच में आता है आप मुझे सपोर्ट कीजे इस चैनल को सपोर्ट कीजे और मुझे बहुत सारा सपोर्ट दीजे अपना ताकि मुझे मोटिवेशन मिल से कि आपके लिए बहुत सारे वीडियो बना ले क्योंकि फ्रेंड्स आपका एक सब्सक्रिबर मेरे ले काफी माइने रखता है So thank you for watching this video and please subscribe e2jPractical. Thank you.